बुखार हुआ paracetamol खा लेते हैं, सर दर्द हुआ paracetamol खा लेते हैं, बदन दर्द हुआ paracetamol खा लेते हैं। आप भी ऐसा ही करते हैं ना? बुखार आना आम बात है, अगर हम ज्यादा थक जाते हैं तो हमें बुखार आ जाता है, अगर सर्दी जुकाम हो जाता है तो भी बुखार आ जाता है। वायरल, बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन बुखार का सबसे आम कारण होता है। बुखार आने पर अमूमन लोगों के दिमाग में सबसे पहला ख्याल paracetamol का आता है। ज्यादातर लोग बिना डॉक्टर की सलाह लिए ही इसे खा लेते हैं, लेकिन क्या आपको पता है अगर आप कम मात्रा में भी paracetamol खाते हैं तो भी आप दिल के मरीज बन सकते हैं। लॉन्ग बीच कैलिफोर्निया के अमेरिका साइकोलॉजी समिट में पेश की गई एक स्टडी में paracetamol को हार्ट के लिए बहुत नुकसानदायक बताया गया है। यह स्टडी फिलहाल चूहों पर की गई है, आगे चलकर इंसानों पर भी इसका टेस्ट किया जाएगा। इस स्टडी में चूहों को paracetamol की डोज दी, जिसमें चूहों के हार्ट टिश्यू में मौजूद प्रोटीन में बदलाव देखा गया। एक हफ्ते बाद देखा गया कि चूहों के प्रोटीन में भी पहले से बहुत ज्यादा बदलाव था और हार्ट में भी डैमेज पाया गया। हालांकि इंसानों में भी इस दवा के कई नुकसान देखे जा चुके हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के रिसर्चर्स का कहना है अगर आप लंबे समय तक दिन भर में 500 mg paracetamol लेते हैं तो यह आपको दिल का मरीज बना देगा, इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के इसे खाने से बचें। इससे पहले भी कई रिसर्च में साफ हो चुका है कि paracetamol हार्ट, किडनी के लिए बहुत नुकसानदायक है। यही नहीं बल्कि paracetamol की ओवरडोज से डायरिया, ज्यादा पसीना आना, भूख की कमी, बेचैनी, उल्टी, पेट में दर्द, सूजन, पेट में मरोड़ जैसी समस्याओं से जूझना पड़ सकता है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari media की खास पेशकश सेहतनामा।